जय हिंद दोस्तों, मैं मोहम्मद मतीन, MODERN CLASSES YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम जो चैप्टर लेके आए वो है प्राचीन इतिहास। प्राचीन इतिहास में दोस्तों लेके आए हड़प्पा सभ्यता। आइए हड़प्पा सभ्यता पहला चैप्टर देखते हैं दोस्तों। बात करते हैं पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो का उत्खनन का कार्य कब हुआ, यानी मोहनजोदड़ो की खुदाई कब हुई थी दोस्तों? वर्ष 1922 में, वर्ष 1922 में हुई थी। और मैं अगर हड़प्पा की बात करते हैं तो हड़प्पा खुदाई कब हुई थी? वर्ष 1921 में ना, वर्ष 1921 में। यानी यहाँ पर ए आंसर हो जाएगा आपका, जो ये मोहनजोदड़ो की खुदाई कब हुई थी वर्ष 1922 में, ये आंसर सही हो जाएगा आपका। अब बात करें दूसरे प्रश्न की, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी थी? तो सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी थी? तमिल, अरबी, ब्राह्मी, ज्ञात नहीं। तो इसमें से ज्ञात नहीं, यानी कि, अ, जो सिंधु घाटी की सभ्य, सभ्यता की जो लिपि थी उसकी अभी तक कोई ज्ञात नहीं हो पाया कि कौन सी थी। सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ विस्तृत थी? सिंधु घाटी सभ्यता विस्तृत कहाँ तक थी? तो आंसर क्या हो जाएगा? डी, यानी पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान में। चौथा प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़े का अवशेष कहाँ से मिले थे? तो घोड़े का अवशेष कहाँ से मिले थे? तो आंसर हो जाएगा ए, सुरकोटदा से। कहाँ से मिले थे? सुरकोटदा से। पांचवा है, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगा किस राज्य में है? कालीबंगा किस राज्य में है दोस्तों? राजस्थान में है। कालीबंगा राजस्थान। छठा प्रश्न है, निम्न में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल के मोहरों के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया था? तो हड़प्पा के निर्माण के लिए किस, अ, किसका निर्माण किसका किया गया था? सेलखड़ी के, कांसा का, तांबा का, लोहे का। इसका आंसर हो जाएगा सेलखड़ी का, यानी सेलखड़ी से ही तांबा बनाया जाता था। सातवां प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? कांस्य युग, नवपाषाण युग, पुरापाषाण युग या लौह युग? तो किसका युग था? कांस्य युग का। आंसर हो जाएगा ए। आठवां प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? सिंधु घाटी सभ्यता के जो, अ, लोगों का मुख्य व्यवसाय था वो क्या था? व्यापार था, यानी आंसर हो जाएगा ए, आंसर ए। आइए नौवां प्रश्न देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता के निवासी कैसे थे? ग्रामीण, शहरी, यायावर, जनजाति। तो कैसे थे? शहरी थे। आंसर हो जाएगा बी। दसवां प्रश्न देखते हैं, सिंधु, अ, सिंधु सभ्यता के घर की किससे बनाए जाते थे? तो जो सिंधु सभ्यता के, अ, घर होते थे वो किससे बनाए जाते थे? ईंट से, यानी मकान जो होते पक्के होते थे। ग्यारहवां प्रश्न है, हड़प्पा वासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? हड़प्पा के जो ले-, लोग थे वो क्या सबसे अधिक उत्पादन करने में कौन सी वस्तु उत्पादित किया करते थे? उसका नाम क्या था? कपास का। कपास उत्पादन में सबसे अग्रणी थे। बारहवां है, निम्न विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने किया था? इसमें आंसर हो जाएगा दयाराम साहनी ने, दयाराम साहनी ने। और, अ, मोहनजोदड़ो की बात करेंगे, मोहनजोदड़ो खोज किसने किया था? तो क्या आंसर हो जाएगा? रखालदास बनर्जी, यानी आर डी बनर्जी ने। तेरहवां प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का पत्ता नगर बंदरगाह कौन सा था? कालीबंगन, लोथल, रोपड़, मोहनजोदड़ो। क्या आंसर हो जाएगा? लोथल, यानी लोथल क्या था? वो एक बंदरगाह था।
चौदह है, पैमाने की खोज ने पैमाने की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी के लोग माप और तोल में परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई थी? तो माप तोल की खोज कहाँ पर हुई थी? लोथल में। कहाँ हुई थी दोस्तों? लोथल में। पंद्रहवां प्रश्न है, हड़प्पा कालीन समाज के किन वर्गों में विभक्त था? शिकारी, पुजारी, किसान और क्षत्रिय या किसमें? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा विद्वान, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक में। यानी एक वर्ग था जो विद्वान होता था, दूसरा योद्धा होता था, तीसरा व्यापारी और चौथा श्रमिक होता था। ये ऐसा हड़प्पा कालीन सभ्यता के लोग आ, मतलब वहाँ के जो वर्गों में विभक्त किया गया था वो थे। सोलहवां प्रश्न है, सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? यानी सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे अधिक नाम लिया जाता है वो किस नाम से लिया जाता है? हड़प्पा सभ्यता के नाम से। तो दोस्तों हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा जाता है? क्योंकि जानते हैं हड़प्पा के जो सिंधु घाटी सभ्यता का पहला स्थल था उसका नाम था हड़प्पा, इसलिए इसका नाम लिया जाता है। सत्रहवां प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? 1921 में। 1921 यानी आंसर हो जाएगा डी। प्रश्न नंबर अठारह देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सा कथन सही है? उन्हें अश्वमेध का जानकारी था, अश्वमेध यज्ञ की जानकारी थी, या गाय उनके लिए पवित्र थी, उन्हें पशुपति का सम, सम्मान करना आरंभ किया, उनकी संस्कृति सामान्यतः स्थिर नहीं थी। इसे पूछ रहा कौन सा सही है? तो उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया, ये सही है इसमें, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा सी, आंसर हो जाएगा सी। उन्नीसवां प्रश्न है, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति थी। हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति थी उचित समतावादी। क्या थी? उचित समतावादी। आंसर हो जाएगा ए। सिंध का नखलिस्तान बाग हड़प्पा सभ्यता किस युग स्थल को कहा जाता है? सिंध का नखलिस्तान किसे कहा जाता है? मोहनजोदड़ो को। मोहनजोदड़ो को। हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का अधिकार किस प्रकार था? आकार, संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार था? वर्गाकार, आयताकार या त्रिभुजाकार या गोलाकार? आंसर क्या हो जाएगा भाई? आंसर हो जाएगा त्रिभुजाकार। सिंधु घाटी सभ्यता का आकार कैसा था? त्रिभुजाकार था। कैसे दोस्तों? जैसे आपने देखा होगा कि जम्मू कश्मीर में भी कुछ मिले हैं, जैसे मांडा मिले थे और वहीं उत्तर प्रदेश मिले हैं। तो अब ऐसे देखिए, ऐसे था, ऐसे था और ऐसे। यहाँ बलूचिस्तान हो गया, यहाँ बलूचिस्तान है आपका, इधर देखिए आपका जम्मू कश्मीर, इधर क्या हो गया उत्तर प्रदेश का, ये हो जाए हो जाएगा मेरठ में आलमगीरपुर, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा दायमाबाद जो महाराष्ट्र में है, ठीक है। इस तरीके से देखा जाए तो सिंधु घाटी के आकार जो थी वो त्रिभुजाकार थी। बाईसवां प्रश्न, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? हल से जोते गए खेत के साक्ष्य कहाँ मिले हैं? कालीबंगा से मिले हैं, कालीबंगा से।
तीसरा है सिंधु सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिलता है? कालीबंगा, चन्हुदड़ो, मोहनजोदड़ो, बनावली, यानी कालीबंगा से। नहीं नहीं, सिंधु सिंधु सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिले हैं? तो उसका हाँ कालीबंगा से, सही है, आंसर हो जाएगा ए, यानी कालीबंगा से। चौबीसवां है मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? मोहनजोदड़ो कहाँ स्थित है? पंजाब में, सिंध में, गुजरात में या उत्तर प्रदेश? तो दोस्तों मोहनजोदड़ो जो स्थित है वो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। ठीक है, आंसर हो जाएगा बी, आंसर बी। अब बात करते हैं पच्चीसवें प्रश्न की। सिंधु सभ्यता में बृहत स्नानागार पाया गया है, यानी जो बृहत स्नानागार पाया गया वो कहाँ पर है? तो वो कहाँ पर है? मोहनजोदड़ो में, मोहनजोदड़ो में। छब्बीसवां प्रश्न है, सिंधु सभ्यता की मुद्रा में किस देवता के समतुल्य चित्रांकन मिलता है? आद्य शिव का, आद्य ब्रह्मा का या आद्य, यहाँ आध लिखा है लेकिन होता है आद्य विष्णु के या आद्य इंद्र का। तो आंसर हो जाएगा आद्य शिव का चित्र मिलता है, आद्य शिव, यानी आंसर ए हो जाएगा। सत्ताईसवां प्रश्न, निम्न से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में स्थित है? गुजरात में कौन सा स्थल है? उसका नाम क्या है भाई? लोथल है, गुजरात में लोथल स्थित है। आंसर हो जाएगा डी। अट्ठाईसवां प्रश्न है, मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम है, यानी मोहनजोदड़ो का जो स्थानीय वहाँ के स्थानीय नाम वो क्या है? मृतकों का टीला कहा जाता है उसे, कि जीवितों का टीला, कंकालों का टीला, दासों का टीला। तो यहाँ पे कहा जाता है मृतकों का टीला, क्योंकि वहाँ पर जो भी खुदाई हुई वहाँ पर सब लोग मृत पाए गए, इसलिए उसे मृतकों का टीला कहा जाता है। हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम है, तो हड़प्पा सभ्यता का जो प्रचलित नाम वो क्या है? सिंधु घाटी की सभ्यता। क्यों कहा जाता है सिंधु घाटी की सभ्यता? क्योंकि जितनी भी स्थल प्राप्त हुए अधिकतर करके वो सिंधु घाटी की जो सहायक नदियां हैं या सिंधु घाटी है यानी सिंधु नदी है उसके किनारे पाए गए हैं। ठीक है, इसीलिए इसे सिंधु घाटी की सभ्यता भी कहा जाता है। और हड़प्पा क्यों कहा जाता है भाई? हड़प्पा सबसे पहला स्थल था जहाँ पे खुदाई हुई थी, जो पाकिस्तान में है। तीसवां प्रश्न है, सैंधव सभ्यता के उत्खनन से प्राप्त मोहरों पर किस पशु का उत्कीर्णन हुआ है? यानी सिंधु सभ्यता के उत्खनन में वो कौन से पशु हैं जिनका उत्खनन हुआ है वहाँ के मोहरों पर? तो उसका नाम है बैल, यानी बैल का चित्र मिलता है। सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है, सिंधु घाटी सभ्यता अपने किस लिए जानी जाती है? अपने नगर नियोजन के लिए। दोस्तों ये बताया जाता है कि 2500 साल पुरानी है, लेकिन वहाँ के लोग भी शहरी हुआ करते थे, ऐसा साक्ष्य मिलता है। इसके लिए वो अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध है। सिंधु सभ्यता का कौन सा शहर भारत में स्थित है? अब इनमें से हमको देखना है कि सिंधु सभ्यता का वह कौन सा शहर है जो भारत में स्थित है, उसका नाम क्या है? उसका नाम क्या है? लोथल। लोथल कहाँ पर है? गुजरात में है। और जबकि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो दोनों कहाँ पर हैं? पाकिस्तान में है। ठीक है, अब देखिए भारत में खोजा गया तैंतीसवां प्रश्न है, भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर था हड़प्पा, पंजाब, मोहनजोदड़ो या सिंध। तो इसमें सबसे पुराना जो शहर है वो कौन सा है? हड़प्पा। यानी हड़प्पा की खुदाई पहले हुई तो जाहिर सी बात है वो सबसे पुराना हो गया, उसके बाद जो आधुनिक में जो खोज होते गए वो सब नया में आ जाएंगे। ठीक है, हड़प्पा की खोज पहले हुई थी वर्ष 1921 में, ठीक है, दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था। चौंतीसवां प्रश्न, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? चांदी के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? हड़प्पा संस्कृति में मिले हैं। आंसर हो जाएगा ए। पैंतीसवां प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य है? इनमें ध्यान देना हमको कौन सा कथन असत्य है। तो नगरों में नालियों की मुद्रण व्यवस्था थी, बिल्कुल नालियों की नालियों की व्यवस्था थी और सुदृढ़ीकरण थी, मतलब कि नालियाँ जो है पक्की होती थी और व्यापार और वाणिज्य उन्नत दशा में थी, बिल्कुल वहाँ के लोग व्यापार ही करते थे, यानी हिंदू सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो थे वो व्यापार किया करते थे। मातृ देवी की उपासना की जाती थी, बिल्कुल की जाती थी, यानी देखा जाए तो ये तीनों सही है, ये तीनों सही है। अब चौथा देखते हैं, लोग लोहे से परिचित थे, तो ये गलत हो जाएगा, लोग लोहे से परिचित नहीं थे। तो यहाँ कह रहा है कौन सा असत्य है, तो यही असत्य है, यानी आंसर हो जाएगा डी, ये आंसर हो जाएगा। छत्तीसवां है, मांडा किस नदी के किनारे स्थित है? तो दोस्तों मांडा किस नदी के किनारे स्थित है? चिनाब नदी के किनारे। आंसर हो जाएगा ए, चिनाब, जम्मू कश्मीर। बात करते हैं हड़प्पा कालीन स्थल रोपड़ पंजाब किस नदी के किनारे स्थित है? यानी रोपड़ किस नदी के किनारे स्थित है भाई बताइए जरा सा। इनमें आंसर हो जाएगा सतलज नदी, सतलज नदी किनारे स्थित है। आंसर हो जाएगा बी। अड़तीसवां प्रश्न है, हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है। उन्नत जल प्रबंधन का प्रणाली का पता चलता है वो कहाँ पर है? तो आंसर हो जाएगा ए, धौलावीरा में, धौलावीरा में। हड़प्पा के मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का प्रयोग हुआ है? यानी हड़प्पा में जब मिट्टी के बर्तन हुआ करते थे उसमें कौन सा रंग चढ़ाया जाता था? तो वो होता था लाल रंग का। आंसर हो जाएगा ए, यानी लाल रंग। चालीसवां है, सिंधु सभ्यता निम्न से किस युग में पड़ता है? तो सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी किस युग में पड़ता है? ऐतिहासिक युग, प्रागैतिहासिक युग, उत्तर प्रागैतिहासिक काल या आद्य ऐतिहासिक काल। तो आंसर हो जाएगा आद्य ऐतिहासिक युग या आद्य ऐतिहासिक काल। आंसर हो जाएगा डी। इकतालीसवां प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्न में से किस स्थल से घरों में कुओं का अवशेष मिला है? तो घरों में कुओं का अवशेष कहाँ से मिले हैं? मोहनजोदड़ो से, मोहनजोदड़ो से। बयालीसवां प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है वो कौन कौन से हैं? उनका नाम क्या है भाई? उनका नाम है दयाराम साहनी और रखालदास बनर्जी। दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खुदाई की और मोहनजोदड़ो खुदाई कराया था रखालदास बनर्जी ने। आंसर हो जाएगा दयाराम साहनी और रखालदास बनर्जी ने, यानी सी। तिरालीसवां प्रश्न है, रंगपुर जहां हड़प्पा के समकालीन सभ्यता थी वह है पंजाब में, उत्तर प्रदेश में, सौराष्ट्र में और राजस्थान में। तो वो जगह कहाँ पर है? सौराष्ट्र में, यानी गुजरात।
चौवालीसवें हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई के प्रभारी कौन थे? सर जॉन मार्शल, मार्शल थे ना। आंसर हो जाएगा बी, सर जॉन मार्शल। पैंतालीस निम्न में से किस पशु की आकृति जो मुहर पर मिली है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी मेसोपोटामिया की सभ्यता के मध्य व्यापारिक संबंध थे? तो किससे पता चलता है ये? यानी बैल। आंसर हो जाएगा बैल से पता चलता है। छियालीस है, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे। सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते किस पे? आत्मा और ब्रह्मा पे, कर्मकांड में, यज्ञ प्रणाली में या मातृशक्ति में। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग मातृशक्ति में विश्वास करते थे। सैंतालीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं था? सुरकोटदा, लोथल, बालाकोट और कोटदीजी। तो इसमें आंसर हो जाएगा कोटदीजी। कोटदीजी ये समुद्र तट पर स्थित नहीं था। अड़तालीसवां है, निम्न से कौन सी मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है विशाल स्नानागार। आंसर हो जाएगा बी, विशाल स्नानागार। सॉरी, अन्नागार नहीं, स्नानागार, ये गलत हो जाएगा, ए सही होगा आंसर। उनचासवां, हड़प्पाकालीन लोगों ने नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी पद्धति अपनाई थी? तो कौन सी पद्धति अपनाई थी इसमें से? यानी ग्रिड पद्धति। कौन सी पद्धति? ग्रिड पद्धति अपनाई थी। अब बात करते हैं पच्चीसवें प्रश्न की। निम्न पशुओं में से किस एक का हड़प्पा सभ्यता में पाई मुहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण नहीं हुआ था? तो किसका इसमें मतलब अंकन नहीं किया गया था? शेर का अंकन नहीं किया गया था। ठीक है, ए हो जाएगा आंसर। दोस्तों ये रहा हमारा आज का पचास प्रश्न। दोस्तों याद रखिएगा कि हर प्रश्न बहुत ज़रूरी होता है और सिर्फ आप लोग देखते रहेंगे और कम समय में मैंने इस पचास क्वेश्चनों का, पचास प्रश्नों का जो संग्रह लेकर आए हैं दोस्तों, इसी तरीके से इसका पार्ट दो भी लेकर आएंगे। आप मेरे साथ बने रहिएगा, अगले वीडियो का इंतजार कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।